क्या आप भी पार्लर जाते हैं फेस वैक्सिंग के लिए तो रुक जाइए, सिर्फ एक बार इसे ट्राई करके देख लीजिए। इससे आपके जो अनचाहे बाल हैं, चेहरे के facial hair हैं जो, वो एक बार में ही पूरे निकल जाएंगे और आपकी जो स्किन है वो ज़्यादा ग्लो करेगी। एक दिन में ही, सिर्फ एक दिन में ही आप अपने ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स को रिमूव कर अपनी स्किन को ग्लास जैसा चमका सकते हैं। इस आसान से फेस पैक को यूज़ करके इसके जो रिजल्ट्स हैं ना, बहुत ही अच्छे मिलेंगे आपको और बहुत ही फास्ट मिलेंगे। आप इस वीडियो में देख पाएंगे लाइव रिजल्ट। जी हाँ, क्योंकि इसको लगाना और इसको उतारना बहुत ही ज़्यादा आसान है और रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा फास्ट।
इतना अच्छा पील ऑफ मास्क आपके पास बनकर रेडी होगा ना कि आप किसी भी पार्टी फंक्शन पर जा रहे हैं और आपके पास टाइम नहीं है, आप फटाफट से इस पैक को बनाइए और अपने चेहरे पर लगाइए। इससे कि आपके डेड स्किन सेल्स भी उतर जाएंगे, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स है वो भी हट जाएंगे और छोटे छोटे जो facial hair होते हैं वो भी रिमूव हो जाएंगे, जिससे कि आपका चेहरा बहुत ही ज्यादा स्मूथ दिखेगा।
तो वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा और अगर अच्छी लग जाए, पसंद आए वीडियो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और दबाकर इसको शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ। तो सबसे पहले आपने लेना है एक कटोरी और उसमें डाल देना है सिर्फ एक चम्मच गेहूं का आटा। जी हाँ, वही आटा जिसकी हम सभी रोटियां खाते हैं। और उसी के साथ डालेंगे एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर। इसके बाद आपको लेना है एक चम्मच पील ऑफ मास्क। जो भी पील ऑफ मास्क आपके पास है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर हिमालय का tan removal peel off mask use कर रही हूँ, जो कि सिर्फ और सिर्फ दस रुपये में मार्केट में मिल जाता है बहुत ही आसानी से। और इसे मैं हमेशा अपने पास रखती हूँ, जब भी कहीं मुझे जाना होता है तो मैं इसको निकालती हूँ और ये फेस पैक बनाकर अपने चेहरे पर लगा लेती हूँ और पार्लर के Facial से भी ज़्यादा अच्छा ग्लो मेरे चेहरे पर आ जाता है, क्योंकि ये सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन जब बनाकर अपने चेहरे पर मैं अप्लाई करती हूँ, मेरे चेहरे से टैनिंग भी निकल जाती है। और इसको अप्लाई करने से ना facial hair जो होते हैं, छोटे-छोटे से बाल जो हमारे चेहरे पर होते हैं जिसकी वजह से चेहरा इतना ज़्यादा स्मूथ नहीं लगता है, वो भी निकल जाते हैं। तो इन सारी चीज़ों को आपको मिक्स करना है और यहाँ पर एक चम्मच जो है आपको रोज़ वाटर मिक्स कर लेना है ताकि ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से कंबाइन हो सकें। सिर्फ मेरे कहने पर मत जाइए, एक बार खुद इस फेस पैक को बनाकर ट्राई कीजिए अपने चेहरे के लिए। ये आपके चेहरे से डर्ट, इम्प्योरिटीज को खींच कर निकालेगा और because of गेहूं का आटा, कॉफी, आपकी जो स्किन अनइवन हो चुकी है उसको इवन करेगा, यानी कि कहीं कहीं पर आपका जो रंग गोरा है और कहीं पर काला हो चुका है उसको इवन करेगा, एक जैसा करेगा आपके पूरे चेहरे को।
इसको अप्लाई करने से पहले आपको अपना चेहरा धोना तो है, लेकिन अगर आपको काफी टाइम हो गया है कि आपने स्क्रबिंग नहीं की है अपने चेहरे की, यानी कि आपके चेहरे पर अगर डेड स्किन सेल्स जमा है, तो हो सकता है कि इतने फास्ट रिजल्ट्स आपको ना मिल पाए। तो मेक श्योर इसको अप्लाई करने से पहले अच्छी तरह से एक बार अपने चेहरे को स्क्रब कर लीजिए, सिर्फ दो मिनट के लिए हल्के हाथों से। उसके लिए आप कोई भी डीआईवाई स्क्रब भी यूज कर सकते हैं या फिर मार्केट में मिलने वाले किसी भी स्क्रब का आप यूज कर सकते हैं, जिससे कि आपके अगर पोर्स क्लीन होंगे तो इस पील ऑफ मास्क बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके चेहरे पर आएगा। तो मैंने अपना जो फेस है दो तीन दिन पहले ही एक्सफोलिएशन किया था, स्क्रबिंग की थी, इसलिए मैं इसको अभी डायरेक्ट अप्लाई कर रही हूँ। तो अच्छी तरह से इन चीजों को मिक्स करना है आपको और इसके बाद इसे अपने चेहरे पर अच्छी तरह से एक थिक लेयर में अप्लाई करें। आप सिर्फ इस रेमेडी को हफ्ते में एक बार और लगातार पांच से छह हफ्ते के लिए यूज कीजिए और उसी के साथ अपना स्किन केयर फॉलो करते रहिए। तो फिर नीचे आकर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि इसके क्या रिजल्ट्स आपके चेहरे पर आए हैं। तो अच्छी तरह से आपने पहले इसको अप्लाई करना है थिक लेयर में। ये थोड़ा सा थिक ही होगा। रोज वाटर की क्वांटिटी आप ज्यादा ना रखें, एक से डेढ़ चम्मच ही डालें तो ही इसके जो है अच्छे रिजल्ट आपके चेहरे पर आएंगे। तो कुछ इस तरह से एक थिक लेयर में अपने फेस पर अप्लाई कर लीजिए। तो अच्छी तरह से अप्लाई करें इसको। अक्सर क्या होता है कि हमारे फेस के साइड्स पर यानी कि कानों के पास जो है ज्यादा facial hair होते हैं, तो यहाँ पर थोड़ी सी मोटी परत में आप इसको लगाएंगे तो बहुत ही अच्छी तरह से जो आपके facial hair है वो रिमूव हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको अच्छी तरह से अप्लाई कर लेना है। चिन पर भी बहुत सारे लोगों को जो है facial hair की प्रॉब्लम होती है, तो वहां पर भी आप थिक लेयर में लगाइए। वैसे तो ऑल ओवर फेस पर ही आपको थिक लेयर में ही अप्लाई करना है। तो कुछ इस तरह से आपने भी अपने चेहरे पर अच्छी तरह से इसको अप्लाई कर लेना है और इसको सूखने तक का वेट करना है। जब तक ये पूरी तरह से सूख नहीं जाता आपको टच करके देखना है। जब आप टच करें आपके हाथ पर ये ना लगे तब आपको इसको रिमूव कर देना है। पूरी तरह से सुखाना इसको बहुत ज्यादा जरूरी है, तो ही जो आपके facial hair है वो इसके साथ निकल पाएंगे, टैनिंग रिमूव हो पाएगी। तो चलिए वेट करते हैं इसको कंप्लीटली ड्राई होने तक का।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसको सूखने में 15 से 20 मिनट ही लगे हैं। अच्छी तरह से सूखना चाहिए गाइस, ऐसे आपको टच करके देखना है कि ये आपके हाथ पर तो नहीं लग रहा, और जब ये आपके हाथ पर ना लगे तो it's mean ये पूरी तरह से ड्राई हो चुका है। अब इसे आपको कर देना है अपने चेहरे से पील। जी हाँ, धीरे धीरे अपने बालों की डायरेक्शन, ऑपोजिट डायरेक्शन में आपने इसको पील कर देना है, जिससे कि आपके डेड स्किन सेल्स उतरे, आपकी टैनिंग उतरे। सबसे ज्यादा जरूरी है कि आपके facial hair को बहुत ही अच्छी तरह से रिमूव कर देगा गाइज।
आप रेगुलर इसको हफ्ते में एक बार यूज़ कीजिए। आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपके चेहरे के जितने भी अनचाहे बाल थे कम होने लगे हैं और आपके चेहरे से जितने भी दाग धब्बे हैं, ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स हैं, वो भी कम हो गए हैं और आपका चेहरा बहुत ही ज़्यादा ग्लोई और स्मूथ लगने लगेगा। तो इसके बाद आपने किसी गीले कपड़े की हेल्प से अपने चेहरे को अच्छी तरह से वाइप क्लीन कर लेना है और अपने स्किन को मॉइस्चराइज बहुत ज़रूरी है करना, क्योंकि इससे जो आपकी स्किन है वो ड्राई हो सकती है, क्योंकि डेड स्किन सेल्स उतरेंगे तो नई स्किन थोड़ी सी ड्राई आती है। तो यही थी आज की वीडियो। होप सो वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो अगर अच्छी लगी है वीडियो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Take care.